हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अक्सर pregnancy के दौरान अगर प्रेग्नेंट महिला काफ़ी ज़्यादा अस्वस्थ है, काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, तो इसका संकेत शरीर देता है। बट अगर आपको इसके बारे में जानकारी नहीं होगी तो आपको आगे जाकर pregnancy के बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, डिलीवरी में भी बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है। और अगर माँ ही कमज़ोर रहेगी तो बच्चा भी कमज़ोर ही होगा, उसका वज़न कम हो सकता है, उसका मानसिक या फिर शारीरिक ग्रोथ भी कम हो सकता है। तो अगर आप अपने बेबी का अच्छे से विकास चाहती हैं, आप अपने आप को बहुत ज़्यादा स्वस्थ और अच्छा हेल्दी रखना चाहती हैं, तो आपको ये ज़रूर जानना चाहिए कि गर्भवती महिला को कैसे पहचानना है कि वो अस्वस्थ हैं या फिर कमज़ोर हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। देखिए फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान बहुत सारे हार्मोनल बदलाव होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा बदलाव आपको 8 से लेकर 10 हफ्तों के बीच में होता है या फिर पहले ट्राइमेस्टर में होता है। अगर आप अब प्रेग्नेंट हो चुकी हैं अभी-अभी, तो आपके शरीर में मॉर्निंग सिकनेस की समस्या सबसे पहले हो जाती है। मॉर्निंग सिकनेस यानी चक्कर आना, उल्टियाँ आना, मन घबराना, ऐसा आपको सोने के उठ सो के जब भी उठेंगी उसके बाद से ही लग सकता है, और या फिर दिन में कई बार ऐसा महसूस हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर महिला ठीक तरीके से पानी नहीं पीती है, खाना नहीं खाती है, क्योंकि उनको उल्टियाँ हो रही हैं, और अगर हद से ज़्यादा उल्टियाँ हो रही हैं तो आप तुरंत डॉक्टर से मिलिए, वो मेडिसिन देंगे सुबह शाम की गोली, और उससे आपका जो है मॉर्निंग सिकनेस में बहुत अच्छा राहत मिलेगा। मॉर्निंग सिकनेस अत्यधिक होना महिलाओं के लिए अच्छा नहीं होता है, ये महिलाओं को कमज़ोर बना देता है और महिलाओं के शरीर में डिहाइड्रेशन को उत्पन्न करता है। डिहाइड्रेशन की वजह से जिस थैली में, पानी की थैली में बच्चा होता है, उस पानी की थैली में भी कमी आ सकती है और आपके शरीर में न जाने अनगिनत कितनी ज़्यादा परेशानियां पैदा हो सकती है। इसलिए अपने शरीर को डिहाइड्रेट नहीं होने देना है। चाहे आपको कितनी ही उल्टियाँ आएँ, चक्कर आए, जी घबराए, जी मितलाए, लेकिन आपको अच्छी तरह से पानी का सेवन करते रहना है। हर आधे घंटे पे पानी पीना है। आप अगर नारियल पानी पिएंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि नारियल पानी में बहुत अच्छे पोषक तत्व होते हैं जो आपके डाइजेशन को अच्छा रखते हैं और साथ ही साथ आपके शरीर के न्यूट्रिशन बैलेंस को, आपके शरीर को हाइड्रेशन में रखते हैं, डिहाइड्रेट होने से बचाते हैं। इसके अलावा आप समर में बहुत ही अच्छे से जूस का सेवन कर सकती हैं। फ्रेंड्स, ये जूस सीजनल भी हो सकते हैं, अभी मैंगो का आप ले सकती हैं। इसके अलावा आप एप्पल जूस पी सकती हैं, आप मौसमी का जूस ले सकती हैं। तो जिस जूस में विटामिन सी ज़्यादा होती है वो जूस आपके लिए अच्छा होगा, वो आपकी उल्टी को रोक के रखेगा, आपको उल्टी ज़्यादा होने देने से बचाएगा।
इसलिए आप साइट्रिक फ्रूट्स का, साइट्रिक जूस का सेवन कर सकती हैं। ये नींबू में, संतरे में, मौसमी में बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और ये शरीर के लिए भी आपके काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। ये आपके शरीर को काफ़ी अच्छे से ऑक्सीजनेटेड रखता है, जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक फील करती हैं और मॉर्निंग सिकनेस की परेशानी से बच जाती हैं। नेक्स्ट जो परेशानी आती है pregnancy के अंदर जो महिला को कमज़ोर बना देती है वो होता है नींद न आने की प्रॉब्लम होना। काफ़ी ज़्यादा महिलाओं को रात के समय नींद नहीं आती है pregnancy के दौरान। देखिए फ्रेंड्स, जब शरीर आपका कमज़ोर हो जाता है तो वैसे ही आपको नींद नहीं आएगी, तो इसीलिए नींद अच्छे से आए इसके लिए आपके शरीर में अच्छे से पोषक तत्व मिलने चाहिए, जिसके लिए आपको अच्छे से खाना तो खाना ही है टाइम टू टाइम, आपको दूध पीना भूलना नहीं है। दूध में अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है जो आपके मसल्स को बिल्डअप करता है, साथ ही साथ आपके बच्चे को कैल्शियम प्रोटीन की सप्लाई देता है, जिसकी वजह से उसकी हड्डियाँ काफ़ी मजबूत बनती है। और साथ ही साथ दूध में कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो आपको रिलैक्स करते हैं। अगर इस दूध को गुनगुना करके हल्का सा आप पिंच मात्र हल्दी मिला देंगी और रात को खाने के बाद पी कर और फिर सोने की कोशिश करेंगी तो आपको नींद आ जाएगी। ये हमारे मेडिकल में कई बार रिसर्चेस में पता लगा है। इसके अलावा आपको अच्छे से नींद लेने के लिए अच्छे से व्यायाम करना भी ज़रूरी है। आपको टहलना चाहिए, आपको अच्छे से सुबह के वातावरण में फ्रेश एयर में थोड़ा सा वॉक करना चाहिए। हो सके तो रात को सोने से पहले भी थोड़ा वॉक कर लीजिए, उसके बाद आप नहा लीजिए और फिर सोने की कोशिश करेंगे, आपको बहुत अच्छे से नींद आएगी, आपको परेशानी नहीं होगी। अमूमन क्या होता है कि जब पेट बढ़ने लगता है तो आपको सोने में दिक्कत आती है, क्योंकि हमारा शरीर पहले जैसा फ्लेक्सिबल नहीं रहता है। हमें करवट लेने के समय दिक्कत आती है, भारी हो जाता है शरीर, वजन बढ़ने लग जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम कंट्रोल कर सकते हैं अपने माइंड से, और माइंड के रिलैक्सेशन के लिए वॉकिंग काफ़ी अच्छा होता है। आप बाथ ले सकती हैं, वो भी बहुत अच्छा होता है। तो इससे आपको नींद अच्छी आएगी, weakness नहीं होगी, ताकि आप अस्वस्थ ना हो। अब दोस्तों इसके अलावा जो अगला लक्षण है, इसमें कई सारी महिलाओं को भूख नहीं लगती है, बहुत कम खाना खाना पसंद करती हैं, बहुत ज़्यादा नोजिया की प्रॉब्लम हो जाती है, सेंसेशन इतना बढ़ जाता है कि कई सारे खाने की गंध इतनी ज़्यादा तेज़ लगती है कि हम खाने से परहेज करने लगते हैं। अब अगर आप खाना छोड़ देंगी और अच्छे डाइट को फॉलो नहीं करेंगी तो माँ जो भी खाती है उसका पोषक तत्व बच्चे तक पहुँचता है और बच्चा उसी से बढ़ता है, उसी से अपना विकास करता है, उसी से वो स्वस्थ होता है। तो इसलिए आप अपने बारे में ना सोचते हुए अपने बच्चे के बारे में ज़रूर सोचें। आपको अच्छे से फ्रूट का सेवन करना है, अच्छे से साग सब्जी खानी है और अच्छे से खाना प्रॉपर टाइम टू टाइम लेना है, ताकि आपके शरीर में weakness ना आए, आपके बच्चे का ग्रोथ ना रुक जाए केवल आपकी गलती की वजह से। तो आपका खाना अच्छे से होना चाहिए, हर मील प्रॉपर होना चाहिए, मील के अंदर अच्छे से फाइबर होना चाहिए, प्रोटीन होना चाहिए, कैल्शियम होना चाहिए। इसके अलावा आपको दही छाछ का सेवन प्रतिदिन करना चाहिए, जिसमें बहुत ही अच्छे से कैल्शियम होता है। तो आपको इस तरीके से बैलेंस डाइट लेकर के चलना होगा। आजकल काफ़ी सारे गायनेकोलॉजिस्ट आपको डाइट प्लान करके देते हैं pregnancy के अकॉर्डिंग, तो आप चाहें तो उनसे भी सजेशन ले सकती हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, कई सारी महिलाओं को ये प्रॉब्लम आती है कि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लेने लगती है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी हो जाती है, गुस्सा आने लगता है, कई बार आपको बेवजह ही उदासी से फील होती है। तो ये इसलिए होता है क्योंकि आपका शरीर स्वस्थ नहीं है। अगर किसी भी तरीके से आपका शरीर कमज़ोर होगा तो आपको ऐसी प्रॉब्लम होने लग जाएगी। और शरीर कमज़ोर कब होता है? जब हम प्रॉपर खाना पानी नहीं लेते हैं, हमारा शरीर वीक होने लगता है डे बाय डे, इस वजह से हमें चिड़चिड़ापन होती है। साथ ही साथ आपके हार्मोन्स भी बदलते रहते हैं, तो उसका भी इफेक्ट आपके शरीर पर पड़ता है। तो हमें अपना स्ट्रेस कम करने के लिए वो सारे काम करने चाहिए जो आपको सुकून देते हों। जैसे कुछ महिलाओं को बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है, कुछ महिलाओं को संगीत सुनना पसंद है, कुछ महिलाओं को बाहर घूमना पसंद है, किसी से बात करके मन हल्का हो जाता है। इस तरीके की एक्टिविटीज़ आपको ज़रूर करना चाहिए और आपको एक्सरसाइज डेली ही करना चाहिए। आपको रेगुलर बेस पे एक्सरसाइज में सबसे अच्छा वॉकिंग होता है। इसके अलावा आप सीढ़ियाँ चढ़ सकती हैं, उतर सकती हैं, हल्के फुल्के एक्सरसाइज, प्राणायाम कर सकती हैं। ये सारी चीज़ें करके आप अपने आप को रिलैक्स कर सकती हैं, अपने स्ट्रेस को कम कर सकती हैं। और दोस्तों, इसके साथ ही कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ये भी है कि अगर आपने टाइम टू टाइम अपने जांच नहीं करवाई है तो करवाना चालू कर दीजिए, क्योंकि आपके शरीर के साथ ही साथ आपके बच्चे की डेवलपमेंट आपको उसी अल्ट्रासाउंड से पता लगता है, उसी रिपोर्ट से पता चलता है। तो आपको समय समय पे चेकअप कराते रहना चाहिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी उसको समय पे क्योर किया जा सकता है, तो इसमें लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, प्रीवियस हिस्ट्री में बैकग्राउंड में आपके कोई कमी है, पहले की pregnancy में डिलीवरी जल्दी हो गई है, प्री मैच्योर डिलीवरी है, आपके ब्लड प्रेशर को लेकर के इशू है, शुगर का प्रॉब्लम है, थायराइड का प्रॉब्लम है, तो इसमें मेडिकेशन अलग से pregnancy में दी जाती है, उसको भी आपको अच्छे से लेते रहना इंपॉर्टेंट है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है महिलाओं को डिलीवरी के समय। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपके बच्चे का ग्रोथ किस तरह से हो रहा है इसके बारे में डॉक्टर से जानकारी लेते रहना चाहिए। बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि बच्चा जो होता है उसके ग्रोथ में कमी रह जाती है, तो कुछ ऐसा है तो डॉक्टर आपको बताएंगे, उसके गाइडेंस पे आपको आगे की प्रक्रिया जो है उसको फॉलो करना है, क्या डाइट लेना है, कैसे आपको कौन सी मेडिसिन दी जाएगी, वो डॉक्टर आपको सजेस्ट कर देंगे। तो आपको मेडिकेशन की या फिर डॉक्टर के कंसल्टिंग की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है समय पे, क्योंकि वो ज़्यादा अच्छे से जानते हैं कि आपके शरीर में कौन सी कमी है, बाकी वो डायग्नोज कर लेते हैं। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव सोचना है और पॉजिटिव अपनी लाइफ बनाए रखना है, कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जो आपको और आपके बच्चे को किसी भी तरीके से नुकसान पहुंचाए या फिर कुछ ऐसे कंडीशन को पैदा कर दे जो नहीं होने चाहिए हेल्दी pregnancy के लिए। तो अपने आप को खुश रखिए, स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए और अपने बच्चे का बहुत अच्छे से ख्याल रखिए, क्योंकि ये जो नौ महीने होते हैं इसमें जितने अच्छे से आप अपना ध्यान रखती हैं उतना ही स्वस्थ आपका बच्चा भी होता है। तो I really hope कि ये वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल थी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। आप अपना पूरा ध्यान रखिए। ठीक है दोस्तों, thanks for watching.